हाय फ्रेंड्स, सौम्य किचन में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बता रही हूँ ब्रेड से बनने वाली अनोखी मिठाई, जो कि खाने में बहुत टेस्टी और बहुत स्वादिष्ट लगती है। आप इसे बार-बार बनाकर खाना चाहेंगे और बहुत आसान भी है इसे बनाना। इसे बनाने के लिए हमने एक कढ़ाई ले ली है और उसे थोड़ा सा गीला कर लिया है। इसमें डाल रहे हैं एक लीटर दूध। फुल क्रीम दूध डाल दें, जल्दी हो जाता है। ये दूध में हम उबाल ले लेंगे। अच्छा उबाल लेंगे दूध को और चलाते जाएंगे ताकि चिपके ना आजू बाजू। अच्छा उबाल लेंगे हम। इतना उबालना है हमें कि ये एक तिहाई रह जाए, तब तक हमें इसे उबालना है। आप चाहे तो इसे तेज आंच में उबाल लें और चलाते रहें बीच बीच में बार बार। ये देखिए आप, दूध को हमने अच्छा उबाल लिया है तो ये आधा रह गया है। ये उबल उबल के आधा हो गया है। और अब हम इस पे डाल देते हैं वन फोर टेबल स्पून हल्दी पाउडर। आपके पास केसर हो तो केसर डाल दें और नहीं तो हल्दी डाल दें। हमने हल्दी डाली है और ये हलवाई भी हल्दी ही डालते हैं, हल्दी का उपयोग ही करते हैं इसमें। हल्दी का इसमें स्वाद बिल्कुल भी नहीं आता है और इसका कलर टेक्सचर बहुत बढ़िया आता है, स्वाद भी बहुत अच्छा आता है, पता ही नहीं चलता कि इसमें हल्दी डली है। आपके पास केसर हो तो आप केसर डाल दें, थोड़ी सी इसमें केसर डाल दें तो भी कलर इसका अच्छा आ जाता है। आप देखिए इसका कलर टेक्सचर भी कितना अच्छा आ गया है, बढ़िया उबाल आ गई है। अब इसमें वन फोर टेबल स्पून इलायची पाउडर डाल देते हैं। मिठाई आप कोई भी बनाएं, इलायची पाउडर डालें तो उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है, सौंधा सौंधा सा। इसमें बढ़िया उबाल आते जा रही है और हम चलाते जा रहे हैं, आजू बाजू किनारी से इसे पोंछते जा रहे हैं ताकि ये चिपके नहीं। ये बढ़िया उबाल आ गई है और ये बढ़िया दूध हमारा काफ़ी अच्छे तरीके से गाढ़ा हो चुका है और इसका कलर टेक्सचर भी देखिए आप, बहुत बढ़िया आ चुका है। अब हम इसमें डाल देते हैं शक्कर। शक्कर हम ज़्यादा नहीं डालेंगे, मात्र दो चम्मच शक्कर डालेंगे, क्योंकि दूध गाढ़ा होते जाता है तो मीठा भी हो जाता है। ये वन चम्मच डाल दिया है और सेकंड चम्मच, दो चम्मच शक्कर डाल दी है हमने। टेबल स्पून ली है, लेकिन बड़ी वाली टेबल स्पून से डाली है। ये दूध हमारा काफ़ी गाढ़ा हो गया है, ये देखिए एक तिहाई रह गया है। ये शक्कर घुल जाती है हमारी। इसके बाद हम गैस की फ्लेम बंद कर देते हैं। ये देखिए बढ़िया गाढ़ा सा हो गया। हमने एक लीटर दूध उबाला था, जिसमें से ये आधा पाव करीब दूध रह गया है। ये देखिए इतना उबाल लिया है हमने इसको, बढ़िया रबड़ी सी तैयार हो गई है ना। और इसमें हल्दी डाली थी तो कितना अच्छा इसका कलर टेक्सचर भी आ गया है, बिल्कुल रसमलाई का टेक्सचर दिख रहा है ना। अब इसमें हम किराना डाल देते हैं और मिक्स कर लेते हैं। गैस की फ्लेम हमने बंद कर दी है। ये हम काजू, बादाम और पिस्ता तीनों चीज़ों को बारीक करके डाल दे रहे हैं इसमें, ये देखिए, और मिक्स कर ले रहे हैं। ये बढ़िया हमारी रबड़ी सी तैयार हो गई है ना। ये देखिए अच्छी गाढ़ी गाढ़ी सी।
बढ़िया कलर टेक्सचर दिख रहा है ना इसका। इसको एक बर्तन में पहले खाली कर लेते हैं हम। खाली कर लेते हैं और ठंडी हो जाएगी जल्दी। ये देखिए, इसको पूरा खाली कर लेते हैं। कटोरे में रख दिया है हमने। ये थोड़ी ठंडा होता है, तब तक हम ब्रेड के स्लाइस कर लेते हैं। ये ब्रेड ले ली है हमने और एक हमने गोल वाली डिब्बी ले ली है, उससे ये गोल गोल स्लाइस करते जाएंगे। ये देखिए, हमारे चैनल में मोर का वेट मार्क दिया रहता है, आप इसे सब्सक्राइब करें फ्रेंड्स और बेल आइकन तो ज़रूर दबाएं। मैं इसके गोल गोल स्लाइस कर रही हूँ, आप चौकोन भी कर सकते हैं बाजू की किनारी हटाकर। कोई भी पैनी नोक वाली डिब्बी ले लें आप। ये देखिए, इससे अच्छे स्लाइस हो जाते हैं बहुत ही आराम से और कितने फटाफट हो जा रहे हैं। ये ब्रेड के स्लाइस हमने कर लिए हैं। ये देखिए, बढ़िया गोल गोल स्लाइस हो गए हैं ना। ये देखिए, ये स्लाइस हमारे तैयार हो गए हैं। ये देखिए, ये इसमें रख लेते हैं हम एक ट्रे में इनको। ये निकाल लिए हैं हमने। अब हम एक कटोरी में दूध लेंगे और इसमें गीला करके हल्का सा प्रेस करके दबा दबा के निकाल के रखते जाएंगे। ये देखिए, ये दूध भी हमने थोड़ा मीठा लिया है, थोड़ी सी शक्कर डाल दी थी इसमें। और इसमें ब्रेड को हम गीली कर ले रहे हैं। ये गोल गोल जो स्लाइस काटे हैं ना हमने, इनको इसमें डुबो के हल्का सा प्रेस भी करते जा रहे हैं, दबाते जा रहे हैं और निकालते जा रहे हैं। ये देखिए, तैयार हो गई है ना बढ़िया। अब इसके ऊपर से आप ये रबड़ी जो तैयार करी है ना वो डाल दें। आप चाहे तो एक ट्रे में रखकर जमा भी सकते हैं या फिर एक प्लेट में एक स्लाइस रखें, ऊपर से ये रबड़ी डालें और सर्व करें। बहुत ही आसान तरीका है ना। लेकिन आप ब्रेड के स्लाइस को दूध पे डुबोकर ज़रूर निकाल लें, नहीं तो ये रबड़ी पूरी सोख लेगी। तैयार है हमारी ब्रेड से बनी मिठाई। बहुत बढ़िया बनी है ना, तो ज़रूर ट्राई करें फ्रेंड्स। पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और अपने अनुभव हमारे साथ ज़रूर शेयर करें।